हिमाचन में विधानसवा चुनाओं का कभी वियलान हो सकता है इससे पहले राजिये में उदगाटनों वशिलानियासों की प्रक्रियाने भी जोर पकड़ा है सरकार के मंत्री वविधायक आये दिन उदगाटन वशिलानियास में व्यस्त नजर आ रहे हैं नहान के भाजवा विधायक बीजे पी के वरिष्ट नेता डाक्टर राजी बिंदल ने आज नहान विधान सबक शेतर के काला आम सेनवाला सतीवाला रामपूर भारापूर को करोड़ रुपए की सोगाद दी इस दोरान विधायक ने कई विकासात्मक योजनाओं के उदगाटन वर शिलानियास किये विधायक ने आमवाला सेनवाला में पटवाल सरकल और सामुदायक भवन के उदगाटन के लावा पेजल योजना का शिलानियास किया वहीं बात कालाम में विधायक ने मुख्यमंतर लोग भवन का लोकारपन करने के बाद मीडिया से बात करते हुए विधायक राजी बिंदल ने कहा कि आज की दिन नहान विधान सबाक शेतर के कई इलाकों को करोड रुपे की सोगाते दी जा रही है। प्राता काल से उदगाटन शिलान्यास का दौर चला है। इस समय हम मुख्यमंत्री लोक भवन में खड़े हैं। ये शांदार भवन हमारी सरकार बीजेपी की सरकार जैराम टाकुर सरकार की देन है। जिसकी धनराशी माननी राष्ट्रिय द्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जी ने की थी उसका उदगाटन किया। और अभी लोक भवन का उदगाटन किया। यहां से काला आमसेत लोकपूर की जो सडक है। उसकी अपग्रेडेशन के लिए हमारी सरकार ने 6 क्रोड रुपे दिया है। इसकी अपग्रेडेशन का शिला नियास किया। इसके बाद सती वाला में 5 क्रोड रुपे की लागत से बनने वाली सीचाई योजना का शिला नियास होगा। उसके बाद मातर पंचायत के नलका में 8-10 का स्कूल हुआ है। उसका उदगाटन होगा। एक नया वेटनरी होस्पिटल नलका में बना है। उसका लोकारपन होगा और उसके बाद दोहला कुआ पंचायत में भारापूर में प्राइमरी हेल्थ सेंटर का अपग्रेडेशन होकर के सीच सी पनेगी। अब हम कलपना कर सकते हैं एक दिन में इतने सारे उदगाटन और शिलानियास और ये क्रम लगातार चला हुआ है। मैं इलाकावासियों को बधाई देता हूँ, शिरी नरेंद्र भाई मोदी की सरकार, शिरी जैराम ठाकुर की सरकार, बीजेपी सरकार का धन्यवाद करता हूँ, पिछले पांच साल के अंदर अनेक अनेक महत्वपुर्ण संस्थान हमारे नाहन विदान सबाक्षेत्र में ब धर्ण करता हूँ